दोस्तों बहुत बहुत नमस्कार। TGTPGT की वैकेंसी सामने और हम लोगों की लड़ाई युद्ध स्तर पर शुरू हो गई है। लड़ाई मतलब लड़ाई की तैयारी कैसे करना है। इस बीच में मैं आपके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ और ये आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन का पैटर्न है। और चूँकि लैंग्वेज है, इस चीज़ को मैं बोलता हूँ आपसे, लैंग्वेज है तो कोई जीएस नहीं है कि भारतवर्ष की राजधानी नई दिल्ली ही होगी, इसमें कई बार फिर बदलेगा भी, ठीक है। तो ऑप्शन जो दिया गया है उस ऑप्शन के आधार पे आपको डिसीजन लेना है कि क्या ऑप्शन। पीछे आपने देखा था पिछले सेट में कि चार के चारों उत्तर गलत थे, ऑप्शन गलत थे, उनमें से आपको एक चुनना था। फिर कई बार कंडीशन में क्या होता है, सेम क्वेश्चन होता है और उसके एक जगह ऑप्शन अलग है, दूसरी जगह अलग है। ये भी हम लोग आगे देखेंगे। खैर देखते जाइएगा। सेट नंबर टू में क्या कहता है। Question number one, he said to me where is the post office. अब वेयर क्या है, इंट्रोगेटिव है। अगर ये इंट्रोगेटिव वर्ड है तो आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। और सिंपल इसमें प्रेजेंट का प्रयोग दिया गया है। Where the post office was, he wanted to know, he asked me that तो होगा नहीं, he asked me where the post office was. ये हमारा आंसर जो होगा वह सी होगा। हालांकि गौर करिएगा, अगर सी ऑप्शन न होता तो फिर ए पर हम टिक करते। He wanted to know where the post office was, that हो ही नहीं सकता है क्योंकि डब्ल्यू एच और दैट दोनों साथ नहीं आएगा। फिर इसके बाद where was the post office interrogative structure नहीं हो सकता है। तो ए और सी ये दोनों सही हो सकते हैं। सी काफ़ी बेहतर है इसलिए हम सी को बोलेंगे, अदरवाइज ए भी हो सकता था अगर सी नहीं होता तो। अब देखिए बस यही हो गया कि ऑप्शंस अगर आप इसमें करेंगे, गौर करेंगे और वास्तव में लैंग्वेज के एक्सपर्ट से बात करेंगे जिसने गहराई से स्टडी किया है, तो बताएगा दोनों ऑप्शन सही है, लेकिन दोनों ऑप्शंस आप टिक नहीं कर सकते हैं, उसमें आपको बेहतर का चुनाव करना पड़ेगा। तो बेहतर जो होगा दैट विल बी सी। आगे आप देखें क्वेश्चन नंबर टू में आए, he said he could not come. अब देखिए he said he could not come, अब ये जाहिर सी बात है अगर कुड नॉट दिया गया है तो कैन नॉट हो जाएगा, क्योंकि यह जो दिया गया है यहाँ पे नंबर टू में, नंबर टू में यह इनडायरेक्ट नरेशन का दिया गया है। कभी-कभी दैट का प्रयोग नहीं भी किया जाता है इनडायरेक्ट नरेशन में, तो उसके लिए घबराने की जरूरत नहीं। ही सेड दैट भी हो सकता था, ही कुड नॉट कम, और कभी-कभी दैट का प्रयोग नहीं भी होता है। Question number three, he said he did not believe me. देखिए इसमें इन्होंने हर जगह वही दिया है, R P S C P G T two thousand eleven, तो यहाँ पे आर पी एस सी में दैट का प्रयोग इन्होंने दिया नहीं है। He said he did not believe me, तो क्या हो जाएगा, he said to me I do not, I do not बिलीव यू, कुछ करने की जरूरत नहीं, तो बहुत एकदम सीधा सीधा दिया गया क्योंकि वो इनडायरेक्ट नरेशन है और अगर हम आंख मूंद करके भी अंदाज लगा लें तो ये क्या दिया गया, एक ही डायरेक्ट नरेशन का दिया गया, सी हो जाएगा। Ram said he was very busy, ये भी आप देखिए सेम पैटर्न है। I Ram said I am very busy now, now का देन हो जाएगा, बाकी तीनों में कहीं दिया ही नहीं कि वैसे भी इसमें बहुत ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये इनडायरेक्ट नरेशन है और डायरेक्ट केवल ए में दिया गया है, बाकी कहीं दिया ही नहीं। बहुत आसान सा है। He said alas I am undone. अब देखिए ये एक्सक्लेमेटरी है, एलास जो होता है वो दुख का बोधक होता है। ही एक्सक्लेम्ड विद सारो, अब देखिए विद सारो हो गया, विद ग्रीफ हो गया, सारोफुल्ली हो गया, सैडली हो गया, है ना, कुछ भी आप इसमें देख लें, दैट ही वाज अनडन, ये आपका आंसर सी होगा। अब देखिए he said to me what are you doing, interrogative है, इंट्रोगेटिव में डब्ल्यू एस से शुरू हुआ इंट्रोगेटिव है ये, तो डब्ल्यू एस से अगर शुरू हुआ इंट्रोगेटिव वर्ड से शुरू हुआ है तो इंट्रोगेटिव वर्ड जो होगा ये आपका कंजंक्शन का काम करेगा। और व्हाट आई वाज डूइंग यहाँ पे देखना है, he asked me what I was doing, he asked me what I was doing, ये एक्चुअली ए और सी में दोनों जगह दे दिया गया है, तो यहाँ पे ए और सी में दोनों जगह होगा नहीं, कहीं न कहीं इसमें से कुछ गलती है। यहाँ पे व्हाट आई वाज डन मेरे ख्याल से आई थिंक वही रहा होगा। He asked me what I was doing, ये आपका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में आए, you say I cut the finger, you say that you cut the finger, कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये देखिए अगर हमारा रिपोर्टिंग क्लास प्रेजेंट या फ्यूचर है तो रिपोर्टेड क्लास के टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यू से आई दिया गया है, आई यहाँ से गवर्न होगा, तो यहाँ से गवर्न जब होगा तो आई का यू हो जाएगा। You say that you cut the finger, ये सीधा सीधा दिया गया है, ए हो जाएगा। फिर देखिएगा number eight, the teacher said the earth rotates on its own axis, ये आपका प्रेजेंट प्रेजेंट टेंस है। अच्छा, और दूसरी बात, ये सार्वभौमिक सत्य है। अगर सार्वभौमिक सत्य है तो क्या है, what change is required in the verb rotates if the following sentence is converted into the indirect speech. ध्यान दीजिएगा, नो चेंज इज रिक्वायर्ड। क्यों नो चेंज इज रिक्वायर्ड? क्योंकि सार्वभौमिक सत्य में कोई परिवर्तन नहीं होता है। आगे नाइन नंबर पे आइएगा, आ, क्या कहता है आपका, Which of the following will be the correct indirect speech if the statement given below is change into it. अच्छा, he said that he would leave those papers there, he said that he should leave those papers there, he said that he would leave these papers, he said that he would leave, गौर करिएगा, those papers here. इसमें अगर हम बात ध्यान दें तो पहली बात तो ये देखिएगा, here here में नहीं रह जाएगा, ये कट हो जाएगा, यहाँ से हमने इसको ये, आ, हमने डिलीट कर दिया। नंबर दो, he would leave these papers, these papers नहीं होगा, ये भी यहाँ से हट जाएगा। और अगर विल दिया गया तो ही के साथ शुड नहीं लगेगा, यानी अगर हमारा स्टेटमेंट कोई भी दिया गया हो तो हमारे सारे मानकों को विल है वुड हो जाएगा, दीज है दोज हो जाएगा, हियर है तो देयर हो जाएगा। It means this is our answer. Mohan said alas I am done undone, तो वही चीज़ हो गई। Mohan exclaimed sadly that he was undone. तो आप देख रहे हैं कि हम लोग विस्तार से समझते जा रहे हैं। इसके बाद भी अगर आपको किसी एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है please WhatsApp me. Thank you very much.